Welcome back to my channel. फिर से हाजिर हैं आपके लिए फिर से एक नया यूज़फुल और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। तो आज हम जो भी tips लेके आए वो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है उन सभी के लिए जो हाउस वाइफ हैं या जो गृहिणी हैं उन सभी के लिए ये सारी tips बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली हैं। तो आइए आज का हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले जो हमारी सबसे पहली जो tips है वो है इस तरह के जो मसाले के जो पैकेट आते हैं उनको लेके। जब भी हम मार्केट से इस तरह के पैकेट लेके आते हैं तो इसके जो अंदर के जो मसाले होते हैं वो हम डिब्बे में निकाल लेते हैं और जो डिब्बे होते हैं इसको हम ऐसे ही फेंक देते हैं। और जब हम बाद में कुछ करने चलते हैं, जब हमें वो मसाला चाहिए होता है तो फिर देखते हैं कि अरे पता नहीं कौन सा मसाला किसमें हमने रख दिया है। तो इससे बचने का एक बहुत ही अच्छा उपाय है कि आपको ये याद रहे कि हमने कौन से डिब्बे में कौन सा मसाला डाला है। तो ये मसाले में जो ये लिखे हुए होते हैं, इसके टैग काट काट के इसका जो नाम होता है वो काट के और जो स्लिप होती है वो उन डब्बों में डाल दें जिसमें हमने जो मसाला भरा है। जैसे ये इसमें ये मसाला डाला है, इसकी स्मेल से और कलर से हम ये नहीं पता लगा सकते हैं कि ये कौन सा मसाला है, लेकिन इसमें जो डब्बा है उसका काट के इसमें हमने पर्ची डाल दी है और आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है सांभर मसाला, तो हमें पता चल जाता है कि ये सांभर मसाला है। इस तरीके से इसमें भी एक पर्ची डली हुई है। और मैंने जितने भी मतलब डिब्बे में मसाला भरती हूँ तो उसमें सारे जो है डिब्बे काट काट के उसमें वो स्लिप निकाल के उसी में ही डाल देती हूँ, तो इससे ये मालूम हो जाता है कि इसमें कौन सा मसाला है। आप देख सकते हैं इसमें किचन किंग है, यानी कि इसमें हमें ढूँढने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है और आराम से वो मसाला हमें मिल जाता है। तो इस तरह की जब भी आप पैकेट लेके आएँ तो उसमें से काट के और जिस डिब्बे में भी आप मसाला डालें उसमें ये काट के स्लिप जो है वो डाल दें, तो आपको मसाले को ढूँढने में कोई भी परेशानी नहीं होगी और आपका जो टाइम है वो काफ़ी सारा बच जाएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल tips है जो हर हाउसवाइफ़ को जो किचन में जो खाना बनाती है उन सबको ये tips जो है वो अपनानी चाहिए। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। बरसात आने वाली है और ऐसे में ये ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं वो सारे ख़राब होने लगते हैं, तो बारिश के सीज़न आने से पहले आप इसको डिब्बे में डाल के और जो भी इसको सेफ्टी रखने के जो tips होते हैं उन सबको फॉलो कीजिए, नहीं तो आपके बरसात में ये सारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो ख़राब हो जाएंगे। तो इसको कैसे हमें स्टोर करके रखना है वो उसकी tips मैंने पहले शेयर की हुई है, आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं और जो अपने जो ड्राई फ्रूट्स हैं उसको अच्छे से स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा महंगे आते हैं और बारिश में नमी की वजह से इनमें बहुत जल्दी कीड़े लगने लगते हैं और ये बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। तो ये ख़राब ना हो, इसको कैसे स्टोर करें इसकी tips आप फॉलो करें और इन सबको अच्छे से स्टोर करके रख लें ताकि आपकी ये ड्राई फ्रूट्स ख़राब होने से बच जाएं।
तो ऐसी छोटी छोटी tips होती हैं जिनको हम फॉलो करके अपने सामान को स्टोर कर सकते हैं, अपने टाइम को बचा सकते हैं, अपने पैसे बचा सकते हैं। तो आप इस तरह के जो tips हैं वो सारी आप देखते रहिए और वीडियो अगर आपको ये अच्छी लगती है तो आप लाइक करें, फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आशा है आपको ये जो tips है वो हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो है इस तरह के चश्मे के डिब्बे को लेके। चश्मा रेगुलर यूज़ करते हैं लेकिन डिब्बे में तो हम उसको रखते नहीं, डिब्बा ये हमारे ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो इस डिब्बे का बहुत ही अच्छा यूज़ है। डिब्बे के तो बहुत सारे यूज़ हैं, आपको टाइम टू टाइम मैं बताती रहती हूँ कि इसका क्या-क्या यूज़ है, लेकिन इस बार भी एक नया इस, इसका एक यूज़ लेके आई हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास ये एक डिब्बा डला हुआ था, तो इसको मैंने फिर से कैसे यूज़ किया है ये मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मेरे पास इस तरह के कुछ ये पेचकस वगैरह हैं, ये क्या इधर उधर डले रहते हैं, फिर जब इनकी ज़रूरत पड़ती है तो फिर ये मिलते नहीं हैं। तो ये छोटे-छोटे हैं तो इसको मैंने इस डिब्बे में करके रख दिया है। ऐसे मेरे पास दो तीन डिब्बे हैं तो उन सब में मैंने अलग-अलग चीज़ें रखी हुई हैं। तो इसमें इस तरह से मैंने ये रख दिया है और दूसरे डिब्बे में इसी तरह का एक और डिब्बा मेरे पास है, तो उसमें मैंने रखे हैं इस तरह के जो दवाई के जो ये ट्यूब होते हैं वो, क्योंकि इस ये इधर उधर ये भी डले रहते हैं और फिर सच में जब हमें उनकी ज़रूरत पड़ती है तो फिर ये हमें मिलते नहीं हैं। तो ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इनका हम किसी न किसी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं और अपने टाइम को, अपने पैसे को बचा सकते हैं और इस चीज़ का रीयूज़ करके हम अपना जो काम है वो आसान बना सकते हैं। तो अगर आपके पास भी इस तरह के कोई भी डिब्बे हों तो आप जो भी आपकी छोटी-छोटी चीज़ें इनको आप रखना चाहते हैं वो इस तरह के डिब्बे में आप रख सकते हैं। तो आशा है आपको ये tips जो है वो पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। अगली जो ट्रिक है वो इस तरह के रेज़र को लेके, इस तरह के रेज़र है हर घर में होते हैं और हर घर में इसका यूज़ होता है। शेविंग वाली चीज़ें भी ये जो होती हैं, लेकिन ये बच्चों की पहुंच से हमें दूर रखनी चाहिए। बच्चे क्या करते हैं, इसको लेके और अपने ऊपर इसका यूज़ करने लगते हैं। कई बार ब्लेड के धार से उनका हाथ भी कट जाता है। तो इस तरह की चीज़ों को हमें बहुत सेफ्टी रखना पड़ता है उनको रखने के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाली हूँ। इस तरह के जो क्लिप आते हैं वो अगर आपके पास हों तो आप इससे बढ़िया इसका यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ पे इसको मैंने ओपन करके इसके जो रेज़र का ऊपर वाला हिस्सा है इसके ऊपर लगा दिया है और इसके जो क्लिप हैं उसको नीचे कर दिया है। इस तरह से ये लॉक हो जाता है। तो ये बच्चों के पकड़ से दूर रहेगा और बच्चे इसको खोल भी नहीं पाएंगे और इस तरह से उनका जो हाथ है वो सेफ़ रहेगा इसके ब्लेड से कटने से। तो आशा है ये छोटी सी ट्रिक आपको ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। अगली जो ट्रिक है वो है इस तरह के बॉक्स को लेके।
जब हम दवाइयों का ये जो बॉक्स हम हर घर में होता ही है, सब कोई अलग अलग इसके इस तरह से जो दवाइयाँ होती हैं वो इस तरह से बॉक्स में रखते हैं। लेकिन इस तरह के बॉक्स में जब रखने से इसमें सारी दवाइयाँ, सब तरह की दवाइयाँ होती हैं तो इसमें अजीब सी स्मेल आने लगती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह के जो पाउच आते हैं जो दवाइयों के पैकेट में डले होते हैं, इसको आप इसमें डाल के रखते हैं तो ये जो दवाइयों की जो मिक्स स्मेल है वो नहीं आएगी और आपके जो जब भी आप डिब्बा खोलोगे ना तो आपको किसी भी तरीके की कोई बैड स्मेल का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आशा है आपको ये छोटी सी ट्रिक हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। अगली जो ट्रिक है इस तरह के डिब्बे को लेके है। जब हम अपनी ग्रॉसरी जहाँ पे इकट्ठी करते हैं वहाँ पे कई तरह के इंसेक्ट भी आ जाते हैं। तो जब भी आप जहाँ पे भी आपके ये राशन के डिब्बे होते हैं, दाल मसाले वगैरह, वहाँ पे आप तेज़ पत्ता डाल के रख दें तो तेज़ पत्ता की स्मेल से किसी भी तरीके कोई इंसेक्ट वहाँ पे नहीं आएंगे और आपकी जो ग्रॉसरी जो है वो सेफ़ रहेगी। तो बारिश के सीज़न में ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है। तो आप इस तरह के तेज़ पत्ता जहाँ भी आप अलमारी में रखती हैं ना अपना सामान, वहाँ पे दो चार तेज़ पत्ते ज़रूर डाल दें। तो ऐसा करने से छिपकली, कीड़े मकोड़े वगैरह वहाँ पे बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो आशा है ये tips आपको ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। तो अगली जो ट्रिक है वो भी इस तरह के डिब्बे को लेके है। ये आपने देखा होगा प्रीमियम ज़ीरा कुकीज़ लिखा हुआ है, यानी कि ये बिस्किट का डिब्बा है। और ये जब हम बिस्किट का डिब्बा लेके आते हैं, लेकिन कई लोग क्या करते हैं इसको फेंक देते हैं, लेकिन मैं इसको बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ। आपने देखा होगा इसमें सेवइयाँ रखी हुई हैं, क्योंकि इसकी डिब्बे की जो प्लास्टिक है वो काफ़ी मजबूत है और ट्रांसपेरेंट भी है, तो दिखाई भी देता है कि इसमें हमने क्या सामान रखा है। अगर मार्केट से हम इस तरह के कोई डब्बे लेके आते हैं तो वो काफ़ी महंगे आते हैं। तो इस तरह के कुकीज़ के आपके पास या कोई भी और सामान के डिब्बे अगर आएँ तो आप उसको फेंकें नहीं, इस तरह के सामान को स्टोर करने में आप उसका यूज़ कर सकती हैं। तो आशा है ये छोटी सी ट्रिक आपको पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। अगली ट्रिक है इस तरह के कॉफ़ी के डिब्बे को लेके। जब भी आपने देखा होगा कि हम कॉफ़ी वगैरह लेके आते हैं तो जो डिब्बे में कोई चीज़ लेके आते हैं वो हमें काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ती है, बशर्ते जो पाउच लेके आते हैं उसके। तो जब भी आप मार्केट से कोई भी चीज़ ख़रीदें तो आप डिब्बा ना ख़रीद के या कोई बॉटल में इस तरह कोई चीज़ आती है वो ना लेके आप पाउच ख़रीदें, तो इससे आपके जो पैसे हैं वो बचेंगे और उसको आप पलट के उसी डिब्बे में रख सकती हैं, क्योंकि डिब्बे तो हमारे यहाँ पहले से ही बहुत सारे रहते हैं। सॉस वगैरह का भी आप शीशी ख़रीदने की बजाय आप पाउच का इस्तेमाल करें, तो आपके काफ़ी सारे पैसे भी बचेंगे और आपका टाइम भी बचेगा। तो आशा है आपको हमारा ये यूज़फुल वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अब हम वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।